इस वीडियो में हम देखेंगे फॉर्मूला, किस चीज़ का formula, to find area of trapezium, of trapezium, ठीक है ना। पहले trapezium शेप, शेप को भी हमें देखना पड़ेगा कि trapezium जो शेप होती है वो एक्चुअली होती कैसी है। देखो जो trapezium शेप है ना वो कुछ इस तरीके से होती है, जिसमें कि ये सेट ऑफ लाइंस, मतलब जो ये दोनों लाइंस है ना, ये जो ऊपर जा रही है इधर वाली और ये जो नीचे है, ये दोनों आपस में क्या होती हैं, पैरेलल, आपस में क्या होती हैं, पैरेलल, ठीक है ना। और उसके बाद इसके पास क्या होती है, एक हाइट, यहाँ से लेके इससे लेके और यहाँ तक की एक हाइट। देखो एक लाइन हमारे पास पैरेलल ऊपर वाली जिसको हम कह देंगे एल वन, नीचे वाले को कह देंगे एल टू, ठीक है। और ये हमारे पास क्या है, हाइट, ये हमारे पास क्या है, हाइट, क्या है, हाइट, ठीक है। ये तीन चीज़ें हमारे पास हैं, एल वन पहली लाइन जो यहाँ से यहाँ तक है, दूसरी लाइन जो यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है। और ये दोनों लाइन क्या है, ये दोनों लाइन एक दूसरे के पैरेलल है, मतलब ईच पॉइंट पे ये बराबर डिस्टेंस पे है, ठीक है। अब फॉर्मूला देखते हैं, Area of trapezium के लिए फॉर्मूला क्या है। Area of trapezium का फॉर्मूला है हाफ, ठीक है, ब्रैकेट के अंदर हाफ मल्टीप्लाई ब्रैकेट के अंदर sum of, sum of parallel length, sum of parallel length multiply height, multiply height. तो एक तरीके से क्या बन गया, one upon two multiply L one plus L two multiply height, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूला हम यूज़ करते हैं क्या फाइंड करने के लिए, एरिया फाइंड करने के लिए, किसका, Area of trapezium. तो ये बेसिक फॉर्मूला है, इसे आप यूज़ कीजिए और trapezium का कोई भी, कोई भी सम जिसमें आपको एरिया फाइंड करना होगा, कोई डिफ़िकल्टी आपको नहीं आएगी।